आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। हम पिछली क्लास में लोकसभा के संबंध में पढ़ रहे थे। लोकसभा के संबंध में ही हम थोड़ा वापस आगे शुरू करते हैं। हमने पिछली क्लास में पढ़ा था कि लोकसभा में किस तरीके से परिसीमन कैसे होता है, उसके सदस्यों का आरक्षण कैसे प्रदान किया गया है। हम उसकी कुछ सीटों की बात करते हैं कि अलग अलग राज्यों की लोकसभा में सीटें कितनी कितनी है, कैसे कैसे है। <clears throat> आपने देखिए राज्यसभा के संबंध में भी पढ़ा था पहले कि राज्यसभा में सीटें किस तरीके से प्रदान की गई है राज्यों को। चूँकि राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है और लोकसभा जनता का प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन हमारे यहाँ राज्यसभा में भी जनसंख्या के आधार पर राज्यों को प्रतिनिधित्व दिया गया है और लोकसभा में भी राज्यों की सीटें वो जनसंख्या के आधार पर है। तो जिस राज्य की जनसंख्या ज़्यादा होगी, चूँकि उसकी जनता का प्रतिनिधित्व करने वाला सदन है, तो वहाँ उसकी सीटें भी वो ज़्यादा होने वाली है। तो लोकसभा की सीटों का आवंटन राज्यों में किस प्रकार से किया गया है, उसमें आपने दो सिद्धांत आर्टिकल इक्यासी में पहले पढ़ लिए थे, हमने पर चर्चा कर ली थी उसकी। वो जनसंख्या के आधार पर किया गया है कि जनसंख्या के अनुपात में वो सीटें प्रदान की जाएगी और कोशिश ये की जाएगी कि प्रत्येक राज्य में वो सीटों का आवंटन वो जनसंख्या के आधार पर जो अनुपात है वो सभी राज्यों में लगभग एक जैसा हो। आपको राज्यसभा की सीटें याद होंगी और राज्यसभा की सीटों में आपने देखा कि किस तरीके से, मैं एक बार थोड़ा सा राज्यसभा को रिवीजन कर देता हूँ, आप भी थोड़ा सा उसके साथ रिवीजन करेंगे तो आप पाएंगे कि आपको वो सीटें लगभग याद हैं। सबसे ऊपर आपको राज्य का नाम याद नहीं रखना है, केवल संख्या याद रखने की कौन कितनी संख्या वो सबसे ऊपर है। सबसे ऊपर की संख्या है वो है इकतीस, और इकतीस के बाद में सीधे उन्नीस, उन्नीस के बाद में अट्ठारह, अट्ठारह के बाद में सोलह, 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 सोलह के बाद में बारह, फिर ग्यारह, ग्यारह, फिर दस, दस, फिर नौ, फिर सात, सात, फिर छः, उसके बाद में पाँच, फिर चार, फिर तीन, तीन और फिर एक, एक। इस तरीके से सीटें आवंटित थी राज्यसभा में। सबसे पहले इकतीस पे कौन है, वो उत्तर प्रदेश। इकतीस से सीधे उन्नीस पे महाराष्ट्र, उन्नीस के बाद में अठारह पे तमिलनाडु, अठारह के बाद में सोलह, सोलह पे वो बिहार बंगाल, फिर बाद में सोलह, सोलह के बाद में बारह पे सीधे आइए आप कर्नाटक, फिर ग्यारह, ग्यारह पे तीन राज्य आप जानते हैं, आंध्र प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश, जिसको आप एक छोटे से वाक्य से याद रखेंगे जो आपको याद होगा आगम। फिर दस दस पे राजस्थान और उड़ीसा, नौ पे केरल, फिर सात सात पे पंजाब, असम और तेलंगाना, सरदार से आपने याद रखा था वो। फिर छः पे आप जानते हैं महेंद्र सिंह धोनी के नाम से आपने याद रखा था और वो झारखंड। फिर पाँच पाँच से दो राज्य थे, एक हरियाणा और दूसरा छत्तीसगढ़। फिर चार से जम्मू कश्मीर था फिर उसके बाद में चार के बाद में तीन पर कोई नहीं था, सॉरी तीन पर थे तीन राज्य हिमालय उत्तर दिशा में आपको याद होगा थोड़ा सा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली। और उसके बाद में एक एक पे नौ राज्य थे, जिनमें असम को छोड़ के बाकी के छह पूर्वोत्तर भारत के राज्य, जिनमें अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, तीसरा मणिपुर, चौथा मिजोरम, पांचवा त्रिपुरा, छठा मेघालय। छह तो ये थे। उसके बाद में सिक्किम था, उसके बाद में एक राज्य गोवा था, फिर इसके अलावा पांडिचेरी था। तो ये नौ टोटल के थे जो एक एक सीटें उनकी थी। अब हम लोकसभा में समझते हैं, ठीक उसके सहारे सब सम, जब समझेंगे तब आप इसको ज़्यादा अच्छे से याद रख पाएंगे। देखिए वहाँ पर राज्यसभा में सबसे ऊपर कितनी सीटें थी? इकतीस सीटें थी, ध्यान रखना आप। यहाँ पे सबसे ऊपर है वो है अस्सी सीटें। अस्सी सीटों में आप ध्यान रखने, अस्सी सीटें कहाँ की हैं? अस्सी सीटें हैं उत्तर प्रदेश की। वहाँ इकतीस सीटें उत्तर प्रदेश की थी, यहाँ अस्सी सीटें उत्तर प्रदेश की, सबसे ज़्यादा उसी एक राज्य की है। यहाँ पे आप याद रखिए फिर उन्नीस नंबर था, और यहाँ पे अस्सी से सीधे आइए आप अड़तालीस पे, तो गैप देखिए वहाँ भी बहुत ज़्यादा, यहाँ भी बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे है महाराष्ट्र, अस्सी से आपको सीधे अड़तालीस पे आना है। यहाँ उन्नीस के बाद में अट्ठारह था, और अट्ठारह था तमिलनाडु का, लेकिन यहाँ थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, ध्यान रखें आप। <clears throat> यहाँ पे तीसरे नंबर पे तमिलनाडु नहीं है। वजह यह है कि यहाँ पे जो सीटें 1950 में फिक्स कर दी गई वो कि वो सेम है, लेकिन यहाँ पे सीटें लगातार समय समय पर बढ़ती रहीं और उस राज्य की सीटें किसी दूसरे राज्य के अनुपात में ज़्यादा बढ़ी जिस राज्य की जनसंख्या दूसरे राज्य के अनुपात में ज़्यादा बढ़ी। तो जिस राज्य की जनसंख्या ज़्यादा बढ़ी उसकी सीटें भी ज़्यादा बढ़ी क्योंकि जनसंख्या के अनुपात में दी गई, और उस राज्य की जन, सीटें उस अनुपात में थोड़ी कम बढ़ी जिसकी जनसंख्या उसके अनुपात में कम गति से बढ़ी थी। तो आप जानते हैं जनसंख्या नियंत्रण के प्रोग्राम को <clears throat> दक्षिण भारत के राज्यों ने ज़्यादा अच्छे तरीके से, ज़्यादा बेहतर तरीके से और उसको अपनाया था। इसलिए दक्षिण भारत के में चूंकि जनसंख्या वृद्धि दर कम हुई तो जनसंख्या धीमी गति से बढ़ी, तो वहाँ की सीटें भी लोकसभा में धीमी गति से बढ़ी, जबकि उत्तर भारत के राज्यों में जनसंख्या बहुत तेज़ गति से बढ़ी तो लोकसभा की सीटें भी उस, उसी अनुपात में ज़्यादा तेज़ गति से बढ़ी।
अड़तालीस के बाद में आप बयालीस आ जाइए और बयालीस पे तमिलनाडु नहीं है। यहाँ पे देखिए सोलह, अट्ठारह के बाद में सोलह सोलह थे और सोलह सोलह में मैंने आपको लिखाया था बिहार और बंगाल। तो राज्यसभा में सीटें जिस तरीके से लिखी गई थी बिहार और पश्चिम बंगाल, आपको दो राज्य जब आए तो उधर से शुरू करना है, तो वहाँ बंगाल उधर है, तो यहाँ बयालीस पे पश्चिम बंगाल। फिर बयालीस के बाद में चालीस और चालीस पे वो बिहार, सोलह पूरा हुआ वहाँ का, लेकिन अट्ठारह वाला तमिलनाडु अभी बचा है, तो ये उनचालीस सीटें तमिलनाडु की। यहाँ तक का मामला पूरा हुआ राज्यसभा वाला, ठीक है। फिर सोलह के बाद में बारह सीटें थी और बारह सीटें थी कर्नाटक की, लेकिन यहाँ पे उनचालीस के बाद में जो राज्य आएगा वो कर्नाटक नहीं होगा, क्योंकि कर्नाटक भी दक्षिण भारत का राज्य है जहाँ जनसंख्या बहुत ज़्यादा तेज़ गति से नहीं बढ़ी। यहाँ पे फिर ग्यारह ग्यारह था और ग्यारह ग्यारह कौन से थे आप जानते हैं, आगम थे, आंध्र प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश, ये तीन राज्य थे आगम ग्यारह ग्यारह पे। तो आप क्या ध्यान रखेंगे कि जहाँ एक से ज़्यादा राज्य होंगे वहाँ पे आपको जो राज्य लिखाए गए वहाँ वो उल्टे दिशा से ध्यान रखना आप लोकसभा में। तो उनचालीस के बाद में सीधे उनतीस, दस का गैप है, उनचालीस से सीधे उनतीस पे आना है और वहां होगा मध्य प्रदेश, वैसे भी उत्तर भारत का राज्य है तो। फिर देखें आगे उनतीस के बाद में अट्ठाईस और अट्ठाईस पे वो जो बारह पे था कर्नाटक, उसको ले लीजिए। तो ग्यारह पे तीन राज्य थे, उनमें से एक तो आ गया और दो बच गए। तो अट्ठाईस के बाद में छब्बीस और छब्बीस पे देखिए यहाँ पे ये आ गया, तो अब ये आ जाएगा गुजरात। फिर पच्चीस पच्चीस, तो पच्चीस पच्चीस में एक तो राजस्थान है आप जानते हैं और दूसरा आ गया आंध्र प्रदेश। तो एक बात बहुत विशेष तौर पे ध्यान रखें, राज्यसभा में जहां राजस्थान के साथ उड़ीसा था, वहीं लोकसभा में राजस्थान के साथ समान सीटों वाला राज्य आंध्र प्रदेश है। फिर 25-25 के बाद में सीधे आप 21 पे आइए, तो 11 तक का मामला पूरा हुआ यहाँ पे। 11 के बाद में 10-10 में एक तो राजस्थान था और दूसरा उड़ीसा था, तो राजस्थान तो आ ही गया, अब उड़ीसा लिख दीजिए 21 पर।
ये उड़ीसा हुआ। ठीक है, तो दस दस का मामला पूरा हुआ यहां तक। अब दस के बाद में नौ सीटें कहां की है? नौ सीटें हैं केरल की। तो यहां हमारे यहां पे फिर इक्कीस के बाद में बीस सीटें हो जाएंगी, और वो बीस सीटें कहां की होंगी? वो बीस सीटें होंगी केरल की, क्योंकि नौ सीटें केरल की थी तो बीस सीटें केरल की। नौ के बाद में सात सात पे आप जानते हैं पंजाब, असम और तेलंगाना। तो देखिए एक बात ध्यान रखें, सात सात पे यहाँ पे सीटें थी पंजाब की पहले लिखी, फिर असम की और फिर इसकी तेलंगाना की। तो यहाँ पे बीस के बाद में जो सीटें आएंगी सत्रह सीटें, तो मैंने कहा उल्टी दिशा से चलना है तो पहले ये आ जाएगा तेलंगाना, फिर बाद में चौदह चौदह सीटें, और चौदह चौदह सीटें में असम, और लेकिन ध्यान रखें यहाँ पंजाब नहीं है, इसके साथ है झारखंड। झारखंड जिसकी यहाँ पे फिर छह सीटें थी ना झारखंड की, वो यहाँ पे आ जाएगा। तो छह तक पूरा हुआ, छोड़ के किसको? पंजाब को। तो फिर यहाँ पे तेरह सीटें पंजाब की हो गई, तेरह सीटें हुई पंजाब की। ठीक है, इसके बाद देखें छह के बाद में पांच पांच सीटें, और पांच पांच सीटें किसकी थी? पांच पांच सीटें थी एक तो हरियाणा की और एक छत्तीसगढ़ की। तो हरियाणा हमने पहले लिखा, छत्तीसगढ़ बाद में लिखा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ग्यारह सीटें पहले छत्तीसगढ़ की और फिर दस सीटें हरियाणा की। ठीक है, इसके बाद देखें आगे आप पांच के बाद में चार सीटें, और चार सीटें थी किसकी? वो चार सीटें थी जम्मू कश्मीर की, और चार के बाद में लेकिन जम्मू कश्मीर की सीटें की तुलना में उससे जो राज्यसभा में कम सीटें थी उस राज्य की सीटें ज़्यादा हैं। तो यहाँ पे देखें चार सीटों के बाद, समझना आप, कि वहां पर चार सीटों पांच के बाद में चार सीटों जम्मू पे जम्मू कश्मीर और तीन तीन सीटों पे एक तो हिमाचल प्रदेश, फिर उत्तराखंड और फिर दिल्ली, ऐसे था। तो आप जम्मू कश्मीर के बाद में यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे तीन राज्य हैं, तो यहाँ दस के बाद में सात पे आइए आप, और सात पे वैसे ही वापस वैसे ही उल्टा चलना है, ये दिल्ली। सात के बाद में छह सीटें, लेकिन अब वर्तमान में वो छह सीटें नहीं है, बल्कि वर्तमान में पांच सीटें हैं। तो पांच पांच सीटें वर्तमान में अब दो राज्यों, दो की हो गई है, ध्यान रखें आप। पहले छह सीटें जम्मू कश्मीर की थी, लेकिन आजकल पांच सीटें हो गई हैं, एक तो जम्मू कश्मीर की, क्योंकि जम्मू कश्मीर की जो छह सीटें थी उनमें जम्मू कश्मीर की पांच सीटें रखकर एक सीट जो लद्दाख नाम का नया केंद्र शासित प्रदेश बना है उसकी हो गई है। जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, और पांच सीटें फिर बाद में ये उत्तराखंड की, फिर चार सीटें, चार सीटें यहां पे बचा हिमाचल प्रदेश, तो वो हिमाचल प्रदेश की। फिर बाद में तीन तीन सीटें किसी की नहीं है, दो दो सीटें हैं, और दो दो सीटें यहां पे देखें, फिर बाद में तीन के बाद में एक एक सीटें थी, तो उनमें से पांच राज्य ऐसे हैं जहां की दो दो सीटें हैं, और वो दो दो सीटें कहां पे है उसको हम थोड़ा सा आगे लिख लेते हैं। वो दो दो सीटें हैं तो पश्चिमोत्तर पूर्वोत्तर भारत की बात कीजिए, पूर्वोत्तर भारत में ऊपर ही ऊपर एक तो अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के नीचे नागालैंड, उसको छोड़ दीजिए, एक को छोड़ना है। अरुणाचल प्रदेश के नीचे नागालैंड, उसको छोड़िए, उसको जस्ट आगे का लीजिए, एक को छोड़ के लेना है। मणिपुर, मणिपुर की भी दो सीटें, मणिपुर के जस्ट नीचे मिजोरम, उसको छोड़ना है। तो एक नागालैंड को हमने छोड़ दिया, यहाँ मिजोरम को छोड़ दीजिए। मणिपुर के फिर बाद में मिजोरम के साइड में है त्रिपुरा, तो त्रिपुरा की कितनी सीटें? दो सीटें। फिर त्रिपुरा के ऊपर एक राज्य है मेघालय, तो मेघालय की कितनी सीटें? दो सीटें। इसके बाद में एक और है जिसकी दो सीटें हैं, वो है गोवा, गोवा की दो सीटें। ये पांच राज्य हैं जिनकी दो दो सीटें हैं। फिर एक एक सीटें हैं, तो एक एक सीटें वहां पर किसकी, कौन बचा वहां का, तो उसमें देखें एक तो बचा नागालैंड, नागालैंड के बाद में मणिपुर आता है, मणिपुर आ गया, उसके बाद में आता है मिजोरम, दो राज्य। फिर सिक्किम, तीन तो ये राज्य और बाकी के दिल्ली तो आ ही गया केंद्र शासित प्रदेशों में, नौ केंद्र शासित प्रदेश वर्तमान में है और जम्मू कश्मीर आ गया। तो बाकी के बचे सात केंद्र शासित प्रदेश। तो बाकी के सात केंद्र शासित प्रदेश जिसमें लद्दाख शामिल है, ध्यान रखें। तो अगर सातों केंद्र शासित प्रदेशों के आप नाम भी लिख सकते हैं यहाँ पर, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं कि शेष सातों केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और जम्मू कश्मीर को छोड़ के है। तो यहाँ पे सातों केंद्र शासित प्रदेशों में एक तो आ गया चंडीगढ़, एक आ गया लद्दाख, दो, इसके बाद में एक आ गया दादरा नगर हवेली, तीन, एक आ गया दमन दीव, चार, एक आ गया लक्षद्वीप, पाँच, एक आ गया छठा पौंडीचेरी, और फिर बाद में एक आ गया अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। तो सात केंद्र शासित प्रदेश। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ शेष सात यूटीज। यूटीज का मतलब यूनियन टेरिटरीज, केंद्र शासित प्रदेश। तो देखिए हमारे यहाँ फिर राज्य हैं 28 और 9 है केंद्र शासित प्रदेश। तो 28 और 9 सैंतीस टोटल हैं। तो सैंतीस को आप गिनिए कि सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह के बाद में सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस और सैंतीस। इस प्रकार से 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेशों की ये सीटें ये हमारे यहाँ पे लोकसभा में इस तरीके से विभिन्न राज्यों की हैं। तो आप अगर थोड़ा सा इसको याद करना चाहें तो इस तरीके से याद कर सकते हैं कि आप उन सीटों को इस तरीके से याद कर सकते हैं कि जैसे ऊपरी ऊपर 80, फिर 48, फिर 42, फिर 40, फिर उनचालीस, फिर 29, फिर 28, फिर 26, फिर 25 25, फिर 21, फिर 20, फिर 17, फिर 14 14, फिर 13, उसके बाद में 11, फिर उसके बाद में 10, फिर 10 के बाद में सीधे आप आइए 7 पे, 7 के बाद में पाँच पाँच सीटें, फिर बाद में चा, चार सीटें, उसके बाद में दो दो सीटें और फिर एक एक सीटें। तो 80 सीटें उत्तर प्रदेश की, फिर सात बोलिए आप, 48 सीटें महाराष्ट्र की, फिर बाद में बयालीस सीटें पश्चिम बंगाल की, 40 सीटें बिहार की, उनचालीस सीटें तमिलनाडु की, उनचालीस के बाद सीधे उनतीस पे आइए, ये सीटें हैं मध्य प्रदेश की, फिर बाद में उनतीस के बाद में 28 पे कर्नाटक, फिर 26 पे गुजरात, 25 25 पे राजस्थान और आंध्र प्रदेश, फिर बाद में 21 पे उड़ीसा, फिर 20 पे आपके है केरल, फिर सत्रह पे तेलंगाना, उसके बाद में चौदह चौदह सीटों पे असम और झारखंड, फिर बाद में तेरह सीटों पे पंजाब, ग्यारह सीटों पे छत्तीसगढ़, दस सीटों पे हरियाणा, सात सीटों पे दिल्ली, फिर छः सीटें अब है नहीं, पहले जम्मू कश्मीर की थी, अब पाँच पाँच सीटों में एक तो जम्मू कश्मीर है और दूसरा पाँच सीटों पर उत्तराखंड, उसके बाद में चार सीटों पर हिमाचल प्रदेश, फिर दो दो सीटों पर अरुणाचल प्रदेश, फिर मणिपुर, फिर त्रिपुरा, उसके बाद मेघालय और गोवा, और एक एक सीटों पे है नागालैंड, मिजोरम, सिक्किम और शेष बाकी के सात केंद्र शासित प्रदेश। तो ये इस तरीके से लोकसभा में सीटों का आवंटन वो किया गया है। सीटों के आवंटन के बाद देखें आप निर्वाचन। निर्वाचन निर्वाचन में समझिए कि किस तरीके से निर्वाचन का प्रावधान आर्टिकल इक्यासी में लोकसभा के लिए किया गया है। तो निर्वाचन में कहा गया कि लोकसभा के सदस्यों का चुनाव जो होगा वो पहली बात तो प्रत्यक्ष रूप से होगा, प्रत्यक्ष चुनाव होगा, प्रत्यक्ष निर्वाचन होगा, मतलब आम जनता वो वोटिंग में भाग लेगी, एक बात। दूसरी बात यह कि इसका चुनाव प्रादेशिक प्रतिनिधित्व के आधार पर किया जाएगा। प्रादेशिक प्रतिनिधित्व का मतलब जो कैंडिडेट होगा वो किसी प्रदेश का प्रतिनिधित्व करेगा। प्रतिनिधित्व वैसे दो प्रकार का होता है, एक प्रादेशिक प्रतिनिधित्व, दूसरा व्यवसायिक प्रतिनिधित्व। व्यवसायिक प्रतिनिधित्व में व्यवसाय का प्रतिनिधित्व किया जाता है, जैसे किसानों का प्रतिनिधित्व किसान, डॉक्टर्स का प्रतिनिधित्व है, वकीलों का प्रतिनिधित्व है, टीचर्स का प्रतिनिधित्व है, व्यापारियों का प्रतिनिधित्व है, ऐसे होता है। जबकि प्रादेशिक प्रतिनिधित्व प्रदेश का प्रतिनिधित्व किया जाता है। चूंकि हमारे यहाँ देश में पाँच भागों में, हिस्सों में बांटा गया और प्रत्येक एक भाग का प्रतिनिधित्व एक व्यक्ति करता है, तो ये प्रादेशिक प्रतिनिधित्व कहलाता है। और असल में प्रतिनिधित्व में दुनिया के अधिकांशतः देशों में प्रादेशिक प्रतिनिधित्व को ही अपनाया गया है। तो हमारे यहाँ प्रादेशिक प्रतिनिधित्व है और प्रादेशिक प्रतिनिधित्व में दो प्रकार के का प्रतिनिधित्व होता है। तो जो निर्वाचन क्षेत्र है वो दो प्रकार के होते हैं, एक एक सदस्यीय और दूसरा बहुसदस्यीय। एक सदस्य का मतलब एक निर्वाचन क्षेत्र में केवल एक ही कैंडिडेट जीत के जाएगा। चुनाव कितने भी सदस्य लड़ सकते हैं लेकिन जीतेगा केवल एक। और बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र का मतलब यह होता है कि एक निर्वाचन क्षेत्र में एक से ज्यादा कैंडिडेट वो जीत कर जा सकते हैं। तो हमारे यहाँ देखिए पूरे देश में पाँच निर्वाचन क्षेत्र हैं और प्रत्येक से एक ही जीत के आता है, तो ये निर्वाचन क्षेत्र एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र कहलाता है। राजस्थान में 25 सीटें तो 25 भागों में बांटा गया, प्रत्येक भाग से एक सदस्य, एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र, एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र।
फिर उसके बाद में अब और देखें कि एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र के बाद और इसके अगर हम बात करें तो चुनाव प्रत्यक्ष चुनाव होगा, लेकिन चुनाव की प्रणाली क्या होगी, चुनाव कौन से सिस्टम से दिया जाएगा, आप और मैं सब उस चुनाव में भाग लेते हैं। अच्छा, सिस्टम से पहले आप देखें एक बात और, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का मतलब क्या है? सार्वभौमिक का मतलब सभी लोगों को मताधिकार का मतलब वोट देने का अधिकार, कि सभी लोगों को वोट देने का अधिकार होगा। एस, लेकिन किन लोगों को? जो कि वयस्क हो चुके हैं, वयस्क लोगों को वोट देने का अधिकार। ये लोकसभा में अपनाया गया कि सभी लोग वोटिंग में भाग लेंगे। जब संविधान लिखा गया तो मूल संविधान में वयस्क मताधिकार, वयस्क होने की जो आयु थी सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की आर्टिकल 326 में जो दिया गया, उसमें 21 वर्ष के न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित थी कि कम से कम 21 साल का व्यक्ति होगा वो वोट देने के काबिल होगा। लेकिन फिर बाद में एक संविधान संशोधन किया गया और वो किया गया इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में, और इसके द्वारा मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर वो 18 वर्ष कर दी गई। तो हमारे यहाँ वर्तमान में न्यूनतम आयु वो 18 वर्ष है, सभी लोग वोट दे सकते हैं। देखिए, एक खास बात है कि 1950 में जब संविधान लागू हुआ तो हमने ये रिस्क ली। संविधान निर्माताओं के सामने बड़ी चुनौती ये थी कि सभी लोगों को वोट देने का यदि हमने अधिकार दिया, और वो उस दौर में जिस दौर में भारत की ज़्यादातर जनता अनपढ़ थी, बल्कि जागरूक भी नहीं थी राजनीति के प्रति, प्रशासन के प्रति, शासन प्रणाली के प्रति, तो उन्हें तो इस बात का पता भी नहीं था, ज्ञान भी नहीं था। और ऐसे लोगों को जब वोट देने का हम अधिकार देंगे तो वो लोकतंत्र के लिए बड़ा खतरा होगा, इस बात की आशंका कुछ लोगों को थी। लेकिन हमारे संविधान निर्माताओं ने ये रिस्क लिया, ये जोखिम लिया, और वो भारत की जनता ने संविधान निर्माताओं की जो विश्वास था भारत की जनता पर, उस पर वो खरे उतरे, उन्होंने उसको सच साबित करके दिखाया। वर्तमान समय तक भारतीय लोकतंत्र में चुनाव प्रणाली बहुत सहज तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से, बिना किसी बाधा के बहुत अच्छे से संचालित हो रही है। आप जब इस बात पर और दूसरे नज़रिया और दूसरे पक्ष की ओर देखते हैं तो आप पाते हैं कि दुनिया के अधिकांशतः देशों में वयस्क मताधिकार को अपनाया तो गया था, लेकिन महिलाओं को मताधिकार पुरुषों के मताधिकार के बाद में दिया गया, एक साथ प्रदान नहीं किया गया। देखिए, दुनिया में लोकतंत्र का घर जिसे कहा जाता है ब्रिटेन को, ब्रिटेन में महिलाओं को पहली बार पुरुष मताधिकार पहले से शुरू हो चुका था, लेकिन महिला मताधिकार जो दिया गया वो 1928 में दिया गया।
अमेरिका में जहाँ लोकतंत्र की शुरुआत सत्रह सौ सत्तासी से हो चुकी थी, सत्रह सौ नवासी से वहाँ का लोक संविधान लागू हुआ, तो वो अमेरिका में, उस अमेरिका में 1919 में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया गया। स्विट्जरलैंड में 1971 में सबसे पहली बार महिलाओं को वोट देने का प्रावधान किया गया। उन्नीस सौ बहत्तर में वहाँ पहली बार वोटिंग की गई महिलाओं के द्वारा, उन्नीस सौ बहत्तर में पहली बार, जबकि उससे पहले पुरुषों का मताधिकार था। लेकिन भारत जैसे नव स्वतंत्र देश में महिलाओं को भी वोट देने का अधिकार उसी समय दे दिया गया जिस समय पुरुषों को दिया गया। तो ये एक बड़े गौरव की बात है भारत के लिए। नव स्थापित देश जहाँ पे लोकतंत्र की शुरुआत की गई थी, वहाँ पे एक साथ हमने ऐसा किया। फिर देखिए चुनाव प्रणाली की बात करें कि कौन से सिस्टम से चुनाव होता है, कौन सी प्रणाली से चुनाव होता है, तो आपने राज्यसभा के चुनाव में पढ़ा था कि वहाँ एकल संक्रमणीय मत प्रणाली से चुनाव होता है। तो वहाँ यहाँ पे आप जब देखेंगे तो कि यहाँ चुनाव कैसे होता है, कौन से सिस्टम से, तो इस चुनाव में चूंकि हम सब लोग भाग लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट्स ये जिन्होंने वोटिंग की भी है वो इसके सिस्टम का पता नहीं है कि इस प्रणाली को कहते क्या हैं। तो इस प्रणाली को देखिए आप समझना, इसे कहते हैं first past the post system. First past the post system का सीधा सीधा मतलब क्या है? First past the post system का मतलब यह है कि वो व्यक्ति विजेता घोषित होगा, वो व्यक्ति चुनाव में जीत जाएगा जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले हैं। सबसे ज्यादा वोट प्राप्त करने वाला व्यक्ति जीत जाएगा। इसका मतलब यह है कि अगर 100 वोट पड़े, मान लीजिए टोटल वोट 100 हैं, तो चुनाव जीतने के लिए इक्यावन वोट प्राप्त करना जरूरी नहीं है, बल्कि वो व्यक्ति चुनाव में जीतेगा सब जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले। हो सकता है 20 वोट प्राप्त करने वाला व्यक्ति भी जीत जाए, संभव है ऐसा, लेकिन उसके लिए जरूरी यह है कि बाकी के कैंडिडेट्स को 20 से कम वोट मिले। तो टोटल मतों का बहुमत प्राप्त करना जरूरी नहीं है, बल्कि सबसे ज्यादा वोट प्राप्त करने वाला कैंडिडेट जीतेगा। ये first past the post system है, ठीक है। इसके बाद में इसमें खुला मतदान नहीं होता बल्कि गुप्त मतदान होता है। तो ये उसके चुनाव की कुछ खास बातें हैं, ये थोड़ा सा आप समझिए आप। तो लिखिए आप निर्वाचन अनुच्छेद इक्यासी, पहले लिखें प्रत्यक्ष निर्वाचन। अब इसमें लिखाने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप जानते हैं प्रत्यक्ष निर्वाचन किसे कहते हैं, जिसमें आप जनता, आम जनता सीधे तौर पर भाग लेती है। फिर लिखें प्रादेशिक प्रतिनिधित्व। तो यहाँ प्रादेशिक प्रतिनिधित्व को भी विस्तार से लिखने की जरूरत नहीं है, ये शब्दावली केवल आपकी जानकारी के लिए बताई है। प्रादेशिक प्रतिनिधित्व का मतलब जानते हैं कि आप क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करना, कैंडिडेट है वो प्रदेश का प्रतिनिधित्व करते हैं, क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, एक क्षेत्र के लिए एक कैंडिडेट होता है।
फिर लिखें एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र, एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र, एक निर्वाचन क्षेत्र से केवल एक ही सदस्य चुना जाता है। फिर लिखें सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, इसमें हम लिखेंगे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। लिखें सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आगे डैश करके आर्टिकल 326 लिख लीजिए, अनुच्छेद 326। फिर लिखें आगे, इसका तात्पर्य है कि सभी ऐसे लोगों को मत देने का अधिकार, सभी ऐसे लोगों को मत देने का अधिकार हो जो कि वयस्क हो चुके हैं, जो कि वयस्क हो चुके हैं। मूल संविधान में, मूल संविधान में मताधिकार की न्यूनतम आयु, मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष निर्धारित थी, 21 वर्ष निर्धारित थी। लिखें फिर इकसठवें संविधान संशोधन, इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी द्वारा मताधिकार की न्यूनतम आयु, मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। लिखें अगली पंक्ति में, लोकसभा के चुनाव में, लोकसभा के चुनाव में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को अपनाया गया है। ठीक है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को अपनाया गया है। फिर अगली पंक्ति में लिखें first past the post system, first past the post system, first past the post system लिखें इसमें। इस प्रणाली से तात्पर्य है, इस प्रणाली से तात्पर्य है कि सबसे अधिक मत प्राप्त करने वाला उम्मीदवार चुनाव जीत जाता है। सबसे अधिक मत प्राप्त करने वाला उम्मीदवार चुनाव जीत जाता है। इसके लिए उसे कुल मतों का, कुल मतों का बहुमत प्राप्त करना आवश्यक नहीं है। इसके लिए उसे कुल मतों का बहुमत प्राप्त करना आवश्यक नहीं है। ठीक है, फिर लिखें गुप्त मतदान। तो ठीक है, चुनाव गुप्त मतदान से होता है, निर्वाचन तो आप जानते हैं गुप्त मतदान किसे कहते हैं। तो लोकसभा का निर्वाचन इस तरीके से निर्वाचन हुआ। निर्वाचन के बाद देखें आप कार्यकाल, और कार्यकाल आर्टिकल तिरासी में, अनुच्छेद तिरासी में दिया गया। और कार्यकाल क्या कहता है समझना आप। आर्टिकल तिरासी कहता है कि लोकसभा का कार्यकाल कितना होगा। तो लोकसभा के कार्यकाल के लिए कहा गया कि लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष के लिए होगा। और पाँच वर्ष कहाँ से? लोकसभा की पहली बैठक से, जो चुनाव होकर पहली बैठक हुई उस पहली बैठक से पाँच वर्ष की अवधि तक लोकसभा अस्तित्व में रहेगी। लेकिन उस अवधि से पहले भी प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति उसे भंग कर सकता है, ये आर्टिकल पिचासी कहता है। लोकसभा को भंग करने की जो बात है वो आर्टिकल पिचासी में कही गई, उसे पहले भी भंग किया जा सकता है। इसके अलावा सदस्य है वो इस अवधि से पहले भी अपना त्यागपत्र दे सकते हैं, और ये अपना जो त्यागपत्र देंगे वो त्यागपत्र देंगे स्पीकर को। स्पीकर का मतलब लोकसभा अध्यक्ष को त्यागपत्र देकर वो अपना पद पहले भी छोड़ सकते हैं। लेकिन इस तरीके से जो पद रिक्त हुआ वो पद रिक्त अगर हुआ तो ऐसी स्थिति में उस पद रिक्ति की तिथि से छह माह के अंदर अंदर नए निर्वाचन होना जरूरी है। और इस तरीके से जो नवनिर्वाचित सदस्य आया है वो कब तक रहेगा सदस्य इसका, लोकसभा का? शेष कार्यकाल तक, शेष कार्यकाल के लिए पद धारण करेगा। ये आर्टिकल तिरासी लोकसभा के कार्यकाल में आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो लिखें आप कार्यकाल अनुच्छेद तिरासी लिखें, लोकसभा का कार्यकाल उसकी पहली बैठक से, लोकसभा का कार्यकाल उसकी पहली बैठक से पांच वर्ष की अवधि तक, पांच वर्ष की अवधि तक होता है। पांच वर्ष की अवधि तक होता है। लिखें अगली पंक्ति में, अनुच्छेद पिचासी के अनुसार, अनुच्छेद पिचासी के अनुसार इस अवधि से पूर्व भी राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। इस अवधि से पूर्व भी राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। फिर लिखें अगली पंक्ति में, अच्छा, राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है क्या, ये कोष्टक में लिखे हैं अनुच्छेद पिचासी। फिर लिखें अगली पंक्ति में, लोकसभा के सदस्य लोकसभा अध्यक्ष को संबोधित त्यागपत्र से पद छोड़ सकते हैं। लोकसभा अध्यक्ष को संबोधित त्यागपत्र से पद छोड़ सकते हैं, पद छोड़ सकते हैं। फिर लिखें अगली पंक्ति में, किसी सदस्य का स्थान रिक्त होने पर, किसी सदस्य का स्थान रिक्त होने पर पद रिक्ति की तिथि से, पद रिक्ति की तिथि से छह माह में नए निर्वाचन होना आवश्यक है, नए निर्वाचन होना आवश्यक है। फिर लिखें अगली पंक्ति में, इस प्रकार से नवनिर्वाचित सदस्य, इस प्रकार से नवनिर्वाचित सदस्य शेष कार्यकाल के लिए पद ग्रहण करता है, शेष कार्यकाल के लिए पद ग्रहण करता है। फिर आप देखें शपथ, और शपथ में है अनुच्छेद निन्यानवे, और आर्टिकल निन्यानवे कहता है कि वो संसद के सदस्यों की शपथ के लिए कहता है। आर्टिकल निन्यानवे कहता है कि संसद के सदस्य राष्ट्रपति उस अथवा उसके द्वारा निर्धारित व्यक्ति के समक्ष शपथ ग्रहण करेंगे। तो राज्यसभा के लिए इसके सदस्यों को शपथ दिलाने के लिए राष्ट्रपति ने सभापति को निर्धारित कर दिया, और लोकसभा के सदस्यों को शपथ दिलाने के लिए ध्यान रखें लोकसभा अध्यक्ष को निर्धारित नहीं किया है, क्योंकि सभापति तो राज्यसभा में पहले से है, जो नए सदस्य आएंगे उनको शपथ दिला देगा, लेकिन लोकसभा के तो चूंकि सभी सदस्यों की ही, सभी सदस्य का चुनाव एक साथ ही होता है, सभी सदस्य एक साथ आते हैं लोकसभा में, इसलिए लोकसभा अध्यक्ष पहले से तो है नहीं, वो तो वही सदस्य बाद में चुनते हैं, और चुन, चुनेंगे तब जब वो पहले लोकसभा की सदस्यता ग्रहण कर लेंगे। तो इसलिए उससे पहले उनको सदस्यों को शपथ दिलाने के लिए राष्ट्रपति उस लोकसभा में नवनिर्वाचित सदस्यों में से किसी एक सदस्य को प्रोटेम स्पीकर बना देता है।
प्रोटेम स्पीकर बना देता है। और ये प्रोटेम स्पीकर क्या करता है, वो लोकसभा के सभी सदस्यों को शपथ दिला देता है। और ये जो प्रोटेम स्पीकर खुद वो राष्ट्रपति के समक्ष शपथ ग्रहण करता है। तो ये प्रोटेम स्पीकर को हिंदी में कहते हैं सामयिक अध्यक्ष। लोकसभा के सदस्य प्रोटेम स्पीकर के समक्ष शपथ ग्रहण करते हैं, जबकि संविधान में प्रोटेम प्रोटेम स्पीकर का जिक्र नहीं किया गया है। संविधान में आर्टिकल निन्यानवे कहता है कि राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा निर्धारित व्यक्ति के समक्ष, और प्रोटेम स्पीकर कौन है? ये राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित व्यक्ति है। तो लिखें आप शपथ अनुच्छेद निन्यानवे लिखें। स, पहले संविधान में जो लिखा गया उसकी बात करते हैं हम। लिखे संसद के सदस्य, संसद के सदस्य राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा निर्धारित व्यक्ति के समक्ष, राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा निर्धारित व्यक्ति के समक्ष शपथ ग्रहण करेंगे, शपथ ग्रहण करेंगे। लिखें अगली पंक्ति में, लोकसभा के सदस्यों को, लोकसभा के सदस्यों की शपथ हेतु, लोकसभा के सदस्यों की शपथ हेतु राष्ट्रपति नवनिर्वाचित लोकसभा, नवनिर्वाचित लोकसभा के सदस्यों में से किसी एक सदस्य को, किसी एक सदस्य को प्रोटेम स्पीकर के रूप में, प्रोटेम स्पीकर के रूप में नियुक्त कर देता है, प्रोटेम स्पीकर के रूप में नियुक्त कर देता है। अर्थात लोकसभा के सदस्य प्रोटेम स्पीकर के समक्ष शपथ ग्रहण करते हैं, प्रोटेम स्पीकर के समक्ष शपथ ग्रहण करते हैं, जबकि प्रोटेम स्पीकर स्वयं, जबकि प्रोटेम स्पीकर स्वयं लोकसभा के सदस्य के रूप में, लोकसभा के सदस्य के रूप में राष्ट्रपति के समक्ष शपथ ग्रहण करता है, राष्ट्रपति के समक्ष शपथ ग्रहण करता है। ठीक है, इस तरीके से ये हुई शपथ।
फिर देखें आगे, पदाधिकारी। अच्छा, पदाधिकारी से पहले अगर मैं मनोनीत सदस्यों की बात करूं तो मनोनीत सदस्यों में एक बात बहुत खास तौर से ध्यान रखना कि लोकसभा आर्टिकल 331 एक बात कहता है, पदाधिकारी से पहले एक बात वो लिख लीजिए, मनोनीत सदस्य। मनोनीत सदस्य में आपको एक बात ध्यान रखनी थोड़ी सी जरूरी है। लोकसभा में मनोनीत सदस्य, राज्यसभा में मनोनीत सदस्य तो 12 होते हैं, इसके लिए जो आर्टिकल है वो 331, लेकिन वर्तमान में थोड़ा सा चेंज हो गया। <clears throat> 331 में कहा गया था कि लोक राष्ट्रपति को यदि ये समाधान हो या लगे कि लोकसभा में आंग्ल भारतीयों का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो वह कम से वो दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को लोकसभा में मनोनीत कर सकता है। दो की संख्या लिखी गई। लेकिन अभी एक संविधान संशोधन किया गया, 104वां संविधान संशोधन, और इस 104वें संविधान संशोधन के द्वारा क्या प्रावधान कर दिया गया <clears throat> 2020 में कि अब लोकसभा में मनोनीत सदस्यों का जो प्रावधान है आर्टिकल 331, उसे क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। आंग्ल भारतीयों के मनोनयन के इस प्रावधान को समाप्त ही कर दिया गया। तो ये थोड़ा सा लिख लें आप, मनोनीत सदस्य अनुच्छेद 331, 331 लिखें, पूरी ही बात लिख लेते हैं, लिखें। अनुच्छेद 331 के अनुसार, अनुच्छेद 331 के अनुसार यदि राष्ट्रपति को यह समाधान हो, यदि राष्ट्रपति को यह समाधान हो कि लोकसभा में आंग्ल भारतीयों का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, कि लोकसभा में आंग्ल भारतीयों का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, तो वह अनुच्छेद, तो वह दो आंग्ल भारतीयों को लोकसभा में मनोनीत कर सकता है। तो वह दो आंग्ल भारतीयों को लोकसभा में मनोनीत कर सकेगा, मनोनीत कर सकेगा। लिखे अगली पंक्ति में, 104वें संविधान संशोधन 2020 द्वारा, 104वें संविधान संशोधन 2020 द्वारा अनुच्छेद, अनुच्छेद 331 को समाप्त कर यह प्रावधान हटा दिया गया, यह प्रावधान समाप्त कर दिया गया। चलिए फिर हम देखते हैं पदाधिकारी, और ये लोकसभा के पदाधिकारी हैं आर्टिकल तिरानवे से लेकर छियानवे। राज्यसभा में आर्टिकल नवासी से बानवे था, ये आर्टिकल तिरानवे तिरानवे से छियानवे तक है, तिरानवे, चौरानवे, पिचानवे और छियानवे। और पदाधिकारी दो हैं, एक तो है लोकसभा अध्यक्ष जिसे आप स्पीकर कहते हैं। तो लोकसभा अध्यक्ष कहा गया कि एक लोकसभा अध्यक्ष होगा, एक उपाध्यक्ष होगा। पहले आप लोकसभा अध्यक्ष की बात समझिए कि इसका चुनाव कैसे होगा। लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के सदस्य अपने में से ही किसी एक सदस्य को लोकसभा अध्यक्ष के रूप में चुन लेते हैं। पहली बात, कार्यकाल कितना होगा? तो लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो ध्यान रखें, लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल पांच साल नहीं लिखा हुआ है, बल्कि नई लोकसभा के की पहली बैठक के ठीक पहले तक वो अपने पद पर रहेगा। ये खास बात ध्यान रखें, नई लोकसभा की पहली बैठक जो होगी उसके ठीक पहले तक लोकसभा अध्यक्ष पद पर रहेगा, पांच साल का प्रावधान नहीं है। फिर देखें, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देगा? वो अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देगा। फिर लोकसभा अध्यक्ष के पावर क्या है, शक्तियां क्या हैं, अगर हम इस बात पर चर्चा करें कि उसके पावर क्या है, कार्य क्या है, तो देखिए वो लोकसभा की अध्यक्षता करता है, सदन का संचालन करता है, सदन पर नियंत्रण बनाए रखता है, सदन में अनुशासन बनाए रखता है, सदस्यों को बोलने की अनुमति प्रदान करता है, सदन में गणपूर्ति को सुनिश्चित करता है कि गणपूर्ति हुई कि नहीं हुई। कोई कोई अपरिहार्य स्थिति ऐसी हुई तो ऐसी स्थिति में वो सदन को की बैठक को स्थगित कर देता है। इसके अलावा वो सदन पर पूरी तरीके से नियंत्रण बनाए रखता है। इसके अलावा वो सदन में क्या करता है कि दो तीन बहुत महत्वपूर्ण काम ध्यान समझ में रखना ये बात कि जब संयुक्त बैठक होगी दोनों सदनों की, लोकसभा और राज्यसभा की, तो उस संयुक्त बैठक को बुलाता तो राष्ट्रपति है, लेकिन उस संयुक्त बैठक की अध्यक्षता वो लोकसभा अध्यक्ष करेगा, आर्टिकल 118। इसके अलावा कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका जो निर्णय करेगा, वो जो अंतिम निर्णय करेगा वो लोकसभा अध्यक्ष करेगा। इसके अलावा वो निर्णायक वोट देता है, पहले चरण में वोटिंग नहीं करता है लेकिन वो निर्णायक वोट देगा। और एक बहुत खास बात एक और कि लोकसभा के सदस्यों की दल बदल संबंधी जो भी अयोग्यता है, उस दल बदल संबंधी अयोग्यता के विवाद का निर्णय भी लोकसभा अध्यक्ष करेगा लोकसभा के सदस्यों की। ध्यान रखें, संसद के सदस्यों की अन्य समस्त प्रकार की अयोग्यता के विवाद का निर्णय राष्ट्रपति करेगा, आर्टिकल 103, लेकिन दल बदल संबंधी अयोग्यता के विवाद का निर्णय पीठासीन करेगा। तो चूंकि लोकसभा का पीठासीन लोकसभा अध्यक्ष है, तो लोकसभा के सदस्यों की दल बदल संबंधी अयोग्यता के विवाद का निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करेगा। तो आप लिखें इसमें पदाधिकारी अनुच्छेद तिरानवे से छियानवे। लोकसभा अध्यक्ष लिखें। लोकसभा अध्यक्ष लिख लिया, लिखें इसमें। लोकसभा के सदस्य अपने में से ही, लोकसभा के सदस्य अपने में से ही किसी एक सदस्य को, किसी एक सदस्य को लोकसभा अध्यक्ष के रूप में चुन लेते हैं। लोकसभा अध्यक्ष के रूप में चुन लेते हैं। लोकसभा अध्यक्ष के रूप में चुन लेते हैं। लिखें अगली पंक्ति में। अर्थात लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा का सदस्य होता है, जबकि राज्यसभा का सभापति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, ध्यान रखना आप। अर्थात लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा का सदस्य होता है। फिर लिखें, लोकसभा अध्यक्ष आगामी लोकसभा की पहली बैठक के, लेकिन लोकसभा अध्यक्ष आगामी लोकसभा की पहली बैठक के ठीक पहले तक, आगामी लोकसभा की पहली बैठक के ठीक पहले तक पद पर रहता है, ठीक पहले तक पद पर रहता है। फिर लिखें अगली पंक्ति में, त्यागपत्र डैश करके लिख लें उप, उपाध्यक्ष, त्यागपत्र लिख के आगे डैश करके लिख लें उपाध्यक्ष। फिर लिखें कार्य एवं शक्तियां, कार्य एवं शक्तियां। तो लिखें पहला, सदन की अध्यक्षता करना, सदन की अध्यक्षता करना। दूसरा लिखें, सदन में अनुशासन बनाए रखना, सदन में अनुशासन बनाए रखना। तीसरा लिखें, सदस्यों को बोलने की अनुमति प्रदान करना, सदस्यों को बोलने की अनुमति प्रदान करना। फिर चौथा लिखें, सदन में गणपूर्ति को सुनिश्चित करना, गणपूर्ति को सुनिश्चित करना। फिर लिखें आगे, अगली पंक्ति में लिखें, बैठक को स्थगित करना, बैठक को स्थगित करना। फिर अगली पंक्ति में लिखे, निर्णायक मत देना, निर्णायक मत देना, वो निर्णायक वोट देता है। फिर लिखे अगली पंक्ति में, लिखें, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय करना। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय करना। फिर लिखें अगली पंक्ति में, संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करना। संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करना। फिर लिखें, लोकसभा के सदस्यों की, लोकसभा के सदस्यों की दल बदल संबंधी प्रावधानों, दल बदल संबंधी विवाद का निर्णय करना। दल बदल संबंधी अयोग्यता के विवाद का निर्णय करना। लोकसभा के सदस्यों की दल बदल संबंधी अयोग्यता के विवाद का निर्णय करना। ठीक है, तो ये हुआ लोकसभा अध्यक्ष। यहाँ लोकसभा अध्यक्ष में देखें एक दो बातें खास तौर से ध्यान रखें आप, और वो ये कि भारत में लोकसभा अध्यक्ष का जो पद आया वो सबसे पहले 1919 के एक्ट में आया, क्योंकि पहली बार दो सदन जो हुए हमारी संसद के वो पहली बार 1919 के अधिनियम में हुए, तो फिर लोकसभा अध्यक्ष की पोस्ट वो पहली बार 1919 के एक्ट में आई। और इस एक्ट के तहत जो पहली बार लोकसभा अध्यक्ष भारत में बने, स्पीकर जो भारत में सबसे पहली बार बने, वो कौन? वो थे फ्रेडरिक वाइट। 1921 में बने थे पहली बार। और पहले जो डिप्टी स्पीकर बने वो बने थे सच्चिदानंद सिन्हा। नाम इनका सुना होगा आपने, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। ये उपाध्यक्ष बने 1921 में। लेकिन पहले भारतीय स्पीकर जो बने उसी एक्ट के तहत, पहले भारतीय स्पीकर वो थे विट्ठल भाई पटेल, और ये बने 1925 में। ठीक है, भारत के पहले स्पीकर कौन रहे फिर आजादी के बाद की हम बात करें तो भारत के पहले स्पीकर रहे वो रहे थे गणेश वासुदेव मावलंकर। गणेश वासुदेव मावलंकर पहले स्पीकर रहे। वर्तमान में स्पीकर कौन है? तो भारत की लोकसभा के वर्तमान में स्पीकर है ओम बिरला।
ओम बिरला। इसके बाद में अगर हम बात करें कि भारत में पहली महिला स्पीकर कौन, तो पहली महिला स्पीकर रही वो रही मीरा कुमार, 2009 से 14 तक रही थी। और दूसरी महिला स्पीकर रही वो सुमित्रा महाजन। अब तक दो ही महिलाएँ स्पीकर रही हैं और वो सुमित्रा महाजन रही 2014 से 2019 तक। अगर हम बात करें भारत में सबसे लंबी अवधि तक रहने वाले स्पीकर कौन थे, तो सबसे लंबी अवधि तक रहने वाले स्पीकर वो थे बलीराम वो थे बलराम जाखड़। सबसे लंबी अवधि तक रहे ये 1980 से नवासी। और सबसे कम अवधि तक रहने वाले स्पीकर वो बलीराम भगत, ये रहे थे उन्नीस सौ छिहत्तर से 77 कुछ समय के लिए। फिर अगर हम बात करें भारत में ऐसे स्पीकर जो राष्ट्रपति भी रहे, तो वो थे नीलम संजीव रेड्डी, जो राष्ट्रपति भी रहे थे। ठीक है, ये दो बार स्पीकर रहे थे। इसके अलावा दो बार स्पीकर नीलम संजीव रेड्डी भी रहे, बलराम जाखड़ भी रहे। फिर अगर हम इस संबंध में कुछ और आगे बात करें तो ऐसे स्पीकर जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई, तो इसमें एक तो थे गणेश वासुदेव मावलंकर, जी वी मावलंकर, 1956 में इनकी डेथ हो गई। और दूसरे स्पीकर थे वो थे जी एम सी बालयोगी, जिनकी प्लेन क्रैश में 2002 में मृत्यु हो जाती है, जी एम सी बालयोगी। तो ऐसे स्पीकर जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई। अच्छा, ऐसे स्पीकर जिनके विरुद्ध उनको पद से हटाने का प्रस्ताव लाया गया, हालाँकि वो पारित नहीं हो पाया, एक अलग बात है, लेकिन प्रस्ताव लाया गया, वो एकमात्र जो ऐसे लोग स्पीकर हैं वो गणेश वासुदेव मावलंकर रहे। फिर ऐसे स्पीकर जो राजस्थान के राज्यपाल भी रहे, तो उसमें एक तो है हुकुम सिंह, सरदार हुकुम सिंह, और दूसरे हैं बलीराम भगत।
चलिए लिख लीजिए इस संबंध में। लिखें, एक पंक्ति छोड़ के लिखना, जहां आपने छोड़ा था वहां उसके आगे। भारत में स्पीकर पद सर्वप्रथम 1919 के अधिनियम द्वारा सृजित हुआ। भारत में स्पीकर पद सर्वप्रथम, भारत में स्पीकर पद सर्वप्रथम 1919 के अधिनियम के तहत सृजित हुआ। 1919 के अधिनियम के तहत सृजित हुआ। लिखें अगली पंक्ति में, लिखें भारत के पहले स्पीकर, कोष्टक में लिखना 1919 के अधिनियम के तहत भारत के पहले स्पीकर लिख लीजिए फ्रेडरिक वाइट 1921, फ्रेडरिक वाइट 1921। फिर उसी के आगे लिख लीजिए प्रथम डिप्टी स्पीकर, वो लिख लीजिए सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा। फिर लिखें अगली पंक्ति में लिखें भारत के प्रथम, प्रथम भारतीय स्पीकर, प्रथम भारतीय स्पीकर, ये लिख लीजिए प्रथम भारतीय स्पीकर, वो लिखे विट्ठल भाई पटेल 1925। ये इस एक्ट के तहत थे 1925। फिर लिखे आगे स्वतंत्र भारत के प्रथम स्पीकर। अब हम आजादी के बाद की बात करते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम स्पीकर लिख लीजिए गणेश वासुदेव मावलंकर, जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर। फिर लिखें वर्तमान स्पीकर, तो लिखें ओम बिरला, वर्तमान स्पीकर ओम बिरला। फिर लिखें महिला स्पीकर, तो ये दो नाम लिख लीजिए, महिला स्पीकर तो ये दो नाम लिख लीजिए, मीरा कुमार 2009 से 2014 और सुमित्रा महाजन 2014 से 2019। महिला स्पीकर में ये दो नाम। फिर लिख लीजिए सर्वाधिक अवधि तक रहने वाले स्पीकर, तो वो लिख लीजिए बलराम जाखड़। सर्वाधिक अवधि तक रहने वाले स्पीकर बलराम जाखड़ 1980 से नवासी। फिर लिखें आप न्यूनतम अवधि तक रहने वाले स्पीकर, वो लिख लीजिए बलीराम भगत। न्यूनतम अवधि तक रहने वाले स्पीकर बलीराम भगत उन्नीस सौ छिहत्तर से सतहत्तर। फिर लिखें ऐसे स्पीकर जो राष्ट्रपति भी रहे, तो लिखें नीलम संजीव रेड्डी। ऐसे स्पीकर जो राष्ट्रपति भी रहे, नीलम संजीव रेड्डी। फिर लिखें स्पीकर जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई, उसमें दोनों नाम लिख लीजिए। स्पीकर जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई, गणेश वासुदेव मावलंकर और जीएमसी बालयोगी। फिर लिखें स्पीकर जो राजस्थान के राज्यपाल भी रहे, तो इसमें ये नाम लिख लीजिए हुकुम सिंह और बलीराम भगत। ठीक है, हुकुम सिंह और बलीराम भगत। एक चीज और देखें लास्ट में फिर, वो उपाध्यक्ष। सामान्य सा है, छोटा, कोई ज़्यादा विशेष नहीं है। लोकसभा के सदस्य उपा लोकसभा अध्यक्ष को चुनते हैं और फिर लोकसभा अध्यक्ष द्वारा निर्धारित तिथि को फिर उपाध्यक्ष को चुनते हैं। इसका मतलब लोकसभा अध्यक्ष के और उपाध्यक्ष के चुनाव साथ नहीं होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव की तिथि राष्ट्रपति निर्धारित करता है, जबकि उपाध्यक्ष निर्वाचन की तिथि लो, लोकसभा अध्यक्ष निर्धारित करता है। तो आप ये समझिए कि लोकसभा के सदस्यों द्वारा अपने में से ही किसी एक सदस्य को उपाध्यक्ष के रूप में चुन लिया जाता है। ये <clears throat> अपना त्याग पत्र देकर, किसको त्याग पत्र देगा ये? ये अपना त्याग पत्र देगा लोकसभा अध्यक्ष को। और इसका काम क्या है कि लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता करना, सदन की अध्यक्षता करना। तो लिखें आप उपाध्यक्ष। लेकिन लोकसभा के सदस्यों द्वारा, लोकसभा के सदस्यों द्वारा अपने में से ही किसी एक सदस्य को, लोकसभा के सदस्यों द्वारा अपने में से ही किसी एक सदस्य को उपाध्यक्ष के रूप में चुन लिया जाता है, उपाध्यक्ष के रूप में चुन लिया जाता है, उपाध्यक्ष के रूप में चुन लिया जाता है। लिखें आप त्यागपत्र करके डैश करके लिख लें लोकसभा अध्यक्ष को, लोकसभा अध्यक्ष को।
अच्छा ध्यान रखें, लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों ही इन पदों के लिए शपथ नहीं लेते कभी। ये अगर लिखना चाहें तो नोट करके लिख लेना एक तरफ, क्योंकि ये सदस्य के रूप में पहले शपथ ले चुके हैं, इस पद के लिए ये कोई शपथ नहीं लेते हैं, ध्यान रखना है। फिर लिखें कार्य, तो कार्य में केवल इतना लिखें, लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में सदन की अध्यक्षता करना। लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में सदन की अध्यक्षता करना। तो हमने यहाँ पे लोकसभा को पूरी तरीके से पढ़ लिया है। आगामी क्लास में हम संसद की विभिन्न प्रक्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। अभी संसद की बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं, हम आगामी कक्षाओं में उनको पढ़ेंगे। आगामी फिर अगली क्लास में फिर मिलते हैं। धन्यवाद।